Welcome to Defense Dynamics इस वीडियो में हम बात करेंगे Iron Dome की जिसका नाम आप काफी सुन रहे होंगे इसराइल और हमास के बीच हो रहे ही लडाई के वज़े से जानेंगे आखिर क्या है Iron Dome ये कैसे काम करता है और क्या इंपोर्टेंस है इसकी इसराइल के लिए Iron Dome एक All Weather Air Defense System है जिसे एक से दूसरे जगा मूव किया जा सकता है इसे इसराइल के रफाइल एडवांस डिफेंस सिस्टम्स ने डेवलप किया है इसे चार से सतर किलोमेटर दूर से फायर किये हुए शॉर्ट रेंज रॉकेट्स और आर्टिलरी शेल्स को इंटरसेप्ट और डिस्ट्रॉई करने के लिए डिजाइन किया गया है इसराइल आइरन डॉम के रेंज को 70 से बढ़ा के 250 किलोमेटर करने के अलावा जादा वर्सेटाइल बनाना चाहता है ताकि दो अलग डिरेक्शन से आने वाले रॉकेट्स को इंटरसेप्ट कर सके ये रॉकेट्स को इंटरसेप्ट करने के लिए तामीर मिसाइल का यूज करता है इसके interceptor missile तामीर का weight 90 kg, length 3 meter और diameter 160 mm होता है आयरें डोम के तीन main component होते हैं पहला component है detection and tracking radar जिसे ELTA जो एक Israeli defense company है और इसराइल aerospace industry की subsidiary है उसने बनाया है दूसरा component है battle management and weapon control BMC ये control center Empress system ने बनाया है ये एक Israeli software company है और तीसरा missile firing unit ये unit तामीर interceptor missile launch करता है जो electro optic sensors से equipped होता है इस missile को rapile बनाता है पहले आरें डोम का radar ये detect करता है कि rocket launch कहां से हुआ है और उसके trajectory क्या रहेगी फिर BMC radar से मिले हुए data के base पे calculate करता है कि rocket का hit point कहां होगा और इसी information से decide करता है कि target से कोई खत्रा है की नहीं और खत्रा हो तो interceptor missile fire किया जाता है ये target को neutralize करने के लिए proximity fuse detonation mechanism का use करता है जैसे ये missile के पास पहुंच जाता है proximity fuse missile को detonate कर देता है और missile के explosion के साथ target भी neutralize हो जाता है टिपिकल एर डिफेंस मिसाइल बैटरी में एक रडार यूनिट मिसाइल कंट्रोल यूनिट और बहुत से लॉंचेस होते हैं और यह सब एक ही जगा पे होते हैं लेकिन आयरें डॉम को बनाया गया है scattered बैटिन में deploy करने के लिए रडार कंट्रोल यूनिट और लॉंचर सबको अलग अलग जगा deploy करके operate किया जाता है हर लॉंचर में 20 interceptors होते हैं और इन्हें secured wireless connection के द्वारा remotely operate किया जाता है माना जाता है हर बैटरी लगबग 150 square kilometer की area को protect कर सकती है iron dome की effectiveness की बात करें तो April 2011 में iron dome पहली बार deploy किया गया था और इसने कत्युशा rockets को successfully intercept कर लिया था जिसे हमास ने fire किया था इसराइल पे उसी साल आगस्ट में iron dome ने और 20 missiles को intercept किया जो इसराइल पे fire किये गए थे जबकि एक बार इस सिस्टम ने 5 में से 4 rockets को destroy कर दिया था जो fire किये गए थे city of बिर्शी बाबग पांचवे rocket को ये नहीं रोक पाया था ऐसी अलग-अलग मौकों पे iron dome ने 80 से 95% की efficiency दिखाई है rockets को intercept करने में iron dome इसराइल के लिए बहुत ही important है Palestine conflicts के वज़े से हमास अक्सर rockets fire करता है गाजा से इसराइल पे और यही main reason भी था iron dome को develop करने का iron dome को develop करने में बहुत ही ज़ादा funds यूज हुए हैं और इसे operate करना भी काफी costly है एक iron dome system की केमत लगभग 370 करोड होती है और इसकी तामिर interceptor missile की कीमत लगभग 60 लाग होती है और एक rocket जो की लगभग 80,000 का होता है उसे intercept करने के लिए 2 missiles launch किये जाते हैं लेकिन फिर भी iron dome एक बहुत ही important defensive system है जो अब तक बहुत से लोगों की जान बचा चुका है और अगर iron dome नहीं होता तो इसराइल को काफे नुकसान उठाना पड़ता iron dome सही माइने में life saver है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए और ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए जैहन